आज का हमारा टॉपिक है present continuous tense. Guys इस tense को हिंदी में बोलते हैं हम वर्तमान अपूर्ण काल। अब देखते हैं इसकी डेफिनेशन। गाइस इस tense के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं आता है। अब देखते हैं इसकी helping verb. Guys इस tense की helping verb is या एम या आर आती है। इज लगता है ही के साथ या सी के साथ, इट के साथ या फिर आपका एनी सिंगुलर नेम जैसे कि गीता, सीता, रानी एक्सेट्रा। एम लगता है ओनली I के साथ और गाइज are लगता है यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ, एनी प्लूरल नेम जैसे गर्ल्स बॉयज के साथ भी आर लगता है। verb कौन सी लगती है गाइस? verb की फोर्थ फॉर्म लगती है, यानी कि verb की आईएनजी फॉर्म लगती है। अब देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस, यानी कि इसके लिए सबसे पहला subject प्लस इज या एम या आर प्लस verb की fourth form plus object. Guys जैसे कि as example I am teaching, you are reading, he is jumping. Guys सबसे पहले आपको कोई भी एक subject ले लेना है, जैसे कि मैंने लिया था शुरू में आई। अब गाइस I के साथ एम लगता है, आपने लगा दिया एम। अब गाइस आपको कोई भी एक verb ऐड कर देनी है प्लस उसमें आईएनजी लगा देनी है, जैसे कि मैंने teaching, I am teaching. Guys अगर आप भी इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो गाइस आपको हिंदी टू इंग्लिश नहीं ट्रांसलेट करना, वो ट्रांसलेट करना होता है। अगर आपको इंग्लिश बोलनी है तो पहले आप subject लीजिएगा, फिर इज या एम या आर, फिर verb की फोर्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, आप ऐसे कर कर लीजिएगा। जैसे कि he is crying, you are reading, they are jumping. तो गाइस अगर आप ऐसे करोगे तो आप जल्दी ही इंग्लिश बोलना सीख जाओगे। इंग्लिश में आपको इंग्लिश टू इंग्लिश यानी कि अपने माइंड में इंग्लिश टू इंग्लिश ट्रांसलेट करना है। जैसे कि यू आर ए सिंग, तुम देख रहे हो। निगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक वाक्य। अब इसके लिए सबसे पहले लगता है subject प्लस इज या एम या are plus not plus verb की fourth form plus object. As example I am not teaching, you are not reading, he is not jumping. तो गाइस सबसे पहले आपको लेना है subject, फिर लेनी है helping verb. मैंने subject ले लिया आई, फिर मैंने ली helping verb आई के साथ एम लगता है, मैंने एम लगा दिया। फिर आपको नॉट तो ऐड करना ही करना है, फिर आपको कोई भी एक verb ऐड कर देनी है, जैसे कि मैंने करा है टीचिंग, क्या बन गया आई एम नॉट टीचिंग। फिर subject लेना है प्लस helping verb ऐड करनी है, जैसे कि यू, यू के साथ आर लगता है, मैंने आर लगा दिया, फिर मैंने लगा दिया नॉट, बन गया यू आर नॉट। अब आपको कोई भी एक verb ऐड कर देनी है, जैसे कि रीडिंग, फ्लाइंग, जंपिंग। मैंने कर दिया reading, you are not reading. अब अगर मैंने लिख दिया ही इज नॉट जंपिंग। अब आपको गाइज ऐसे ही करके आपको एग्जाम्पल लिख लेने हैं या फिर बोल लेने हैं। जैसे कि सबसे पहले आपको subject लगाना है, प्लस फिर इज या एम या आर subject के अनुसार लगा देना, प्लस फिर नॉट, प्लस verb की फोर्थ फॉर्म, प्लस ऑब्जेक्ट। और गाइज अब इनको हम कॉन्ट्रैक्शन में बोल सकते हैं, जैसे कि आई एम नॉट, आप इसको बोल सकते हो आई एमंट। आप लिखते हो यू आर नॉट, आप इसको लिख सकते हो यूरेंट। दे आर नॉट, आप इसको बोल सकते हो देरेंट। ही इज नॉट, आप बोल सकते हो उसको हिजेंट। शी इज नॉट, आप इसको बोल सकते हो सीजेंट। और गाइज लास्ट में बचा आपका वी आर नॉट, आप इसको बोल सकते हो वोंट। अगर आप भी इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो आप ऐसे बोलेगा एम्प्ट गोना, यंट जंपिंग। तो गाइज एक और एडवांस, हम गाइज गोइंग टू को हम गोना बोलते हैं। तो अगर आप भी अंग्रेज की तरह बोलना चाहते हो तो आप इस चीज़ को जरूर फॉलो करें। अब देखते हैं गाइज इंट्रोगेटिव। गाइज इंट्रोगेटिव के लिए सबसे पहले लगता है इज या एम या आर, प्लस subject लगता है, प्लस verb की आईएनजी फॉर्म यानी कि फोर्थ फॉर्म लगती है, प्लस ऑब्जेक्ट लगता है। ऐसे example, am I teaching, are you reading. तो गाइस अब देखते हैं आपके हिसाब से। गाइस मैंने शुरू में ले लिया है एम, और गाइस एम के साथ आई लगता है, मैंने लगा दिया आई। फिर मैंने कोई भी एक verb ऐड कर दी जैसे कि टीचिंग। तो गाइस आप भी सबसे पहले कोई एक helping verb लीजिएगा, जैसे कि आप ले लो आर, फिर आप उसमें कोई भी एक subject ऐड कर दो, जैसे कि यू के साथ आर आता है, वी आता है, दे आता है, या फिर एनी प्लूरल नेम कोई भी आता है तो आप कोई भी ऐड कर दो। मैंने लगा दिया इसमें से यू, क्या बन गया आर यू। अब आपको कोई भी एक verb ऐड कर देनी है इसमें आईएनजी लगाओ, जैसे कि रीड प्लस आईएनजी बन गया रीडिंग, क्या बन गया यू आर रीडिंग। अब गाइस देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल, जैसे कि गाइस अब आपको कोई भी एक helping verb ले लेनी है इज एम आर में से, मैंने ले लिया इज। अब आपको इसमें कोई भी एक subject ऐड कर देना है, जैसे कि मैंने कर दिया ई। इसमें आपको एक verb ऐड कर देनी, जैसे कि मैंने कर दिया इसमें जंपिंग, क्या बन गया हिज ही जंपिंग। अब देखते हैं गाइस लास्ट का वर्ड, उसको हम डबल एच फैमिली बोलते हैं, यानी कि स्टार्टिंग में लगती है double H family plus is या एम या are plus subject plus verb की फोर्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट।
तो गाइस इसके लिए सबसे पहले लगाते हैं हम डब्ल्यू एच फैमिली, यानी कि व्हेन, वाई, व्हाट, विच, ये सभी डब्ल्यू एच फैमिली है। आप कोई भी एक डब्ल्यू एच फैमिली ले लो, मैंने ले लिया वाई। अब आपको इसमें कोई भी एक helping verb ऐड कर देनी है इज एम आर में से। मैंने कर दिया एम, क्या बन गया वाई एम। अब गाइस एम के साथ आई लगता है, अब आप लगा दो आई, क्या बन गया वाई एम आई। अब आपको कोई भी एक verb ऐड कर देनी है, कुछ भी, प्लेइंग, जंपिंग, रीडिंग, फ्लाइंग, कुछ भी। मैंने कर दिया टीचिंग, क्या बन गया वाई एम आई टीचिंग। ठीक है, अब देखते हैं दूसरा एग्जाम्पल। अब आपको कोई भी एक, एक W H family word add कर देना, जैसे कि मैंने ले लिया व्हाट, या इसको हम क्वेश्चन वर्ड ही बोलते हैं व्हाट। अब आपको कोई भी इसमें से एक इज एम आर में से इसमें से कोई भी आपको एक helping verb ऐड कर देनी है, जैसे कि मैंने कर दिया आर, व्हाट आर। अब आर के साथ हम यू लगा सकते हैं, वी लगा सकते हैं, दे लगा सकते हैं। तो मैंने लगा दिया यू, क्या बनेगा व्हाट आर यू। अब आपको कोई भी एक verb ऐड कर देनी है, as example writing, reading, jumping, flying या फिर आपका स्टडिंग। मैंने कर दिया रीडिंग, क्या बनेगा व्हाट आर यू रीडिंग। और गाइज अगर आपका कोई स्पेशल टॉपिक है आपकी समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा।